अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, welcome back. आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है convert 2D line to civil 3D polyline. अगर आपको अगर आपके पास civil 3D profile में कोई 2d polyline है तो आप उनको कैसे Profile View में क्रिएट कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। इस वीडियो का टॉपिक यही है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि न्यू आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सके। तो यहाँ पे ये मेरे पास जो है Profile View है और Alignment है। तो इसके लिए आपके पास Alignment होनी चाहिए, ठीक है, और कोई भी आपके पास ऑटोकैड की एग्जिस्टिंग ड्राइंग हो सकती है जिसमें Profile ड्रा हुई हो। आप कोई भी अपने लेवल यहाँ पे अगर इंटरपोलेट करना चाहते हैं, ओके, और उनको बेंड में लेना चाहते हैं तो आप कोई भी पॉलीलाइन अपने लेवल के हिसाब से लगा के उनको बेंड में ले सकते हैं और उनकी रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी ये एग्जिस्टिंग लाइन है Profile की, मैं इन्हीं को एज ए Profile कंसिडर करूँगा और इनके लेबल हम देखेंगे। इसके लिए मेरे पास एक एप्लीकेशन है तो मैं उसको यूज़ करूँगा। सेम वीडियो ऑलमोस्ट जो है, सेम वर्क फ्लो जो है हम पहले लिस्ट के थ्रू देख चुके हैं। हमने उस कन्वर्ट किया था autocad profile को civil 3D profile में, तो ऑलमोस्ट वर्किंग सेम ही होगी। इसके लिए हम एप्लीकेशन जो यूज़ करेंगे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो इसके लिए जो है सबसे पहले आपके पास Profile View होना चाहिए। तो आप यहाँ पे कोई भी एक Profile View क्रिएट कर सकते हैं। ओके, मैं जस्ट इसको रफ नाम दे के, ओके, और यहाँ पे मैं इसको क्रिएट कर देता हूँ। Profile View हमारा क्रिएट हो रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Profile View क्रिएट हो गया है। ओके, और यहाँ पे ये जो है इसमें कुछ बाय डिफ़ॉल्ट जो लाइन है वो आई है जो अलाइन के साथ, Alignment के साथ एसोसिएट थी, जो ऑलरेडी इसमें पहले Profile बनी हुई थी। मैं इनको डिलीट कर देता हूँ। इसको भी मैंने डिलीट कर दिया और इसको भी मैंने डिलीट कर दिया। एग्जिस्टिंग ग्राउंड को मैं रहने देता हूँ। ओके, यहाँ पे अभी हमने अपना जो है डिज़ाइन Profile लगाना है। ओके, ये एग्जिस्टिंग वाला भी आप इसमें कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये जो है मेरे पास ये डिज़ाइन Profile जो है मैं इसको जो है अभी क्रिएट करता हूँ अपनी एप्लीकेशन की मदद से। तो मैं इसको पहले कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, कॉपी, सी ओ कॉपी, और यहाँ से मैं इसको इसका बेस पॉइंट जो है वो ले लेता हूँ। बेस पॉइंट मेरा यहाँ पे ये वाला है और इसको मैंने यहाँ पे कॉपी किया इस लाइन को और यहाँ पे लाके मैंने इसको पेस्ट कर दिया। एंड पॉइंट, ओके। तो इससे पहले आप लोगों ने यहाँ पे ये जो Profile View आपका ये ओरिजिन और ये जो यहाँ पे ये ओरिजिन है वो सेम होने चाहिए और इसका स्केल सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे ये 35 है तो मैं इसको 35 इसको सेलेक्ट करता हूँ। Okay, right click, profile view property और यहाँ पे एलिवेशन, ओके, यहाँ पे मैं इसको 35 करता हूँ और मैक्सिमम मेरे पास 76 है, मैं इसको 76 करके अप्लाई और ओके कर देता हूँ। ओके, ये स्केल इसका जो है ये उसी Profile View के हिसाब से हो गया है। अभी हम इसको देख लेते हैं कि इसका स्केल क्या है। तो यहाँ पे आपने एनोटेट में यहाँ पे आपने ये डायमेंशन टूल लेना है और यहाँ पे देख लें आप ये आपका स्केल क्या आ रहा है। तो यहाँ पे ये 10 दिखा रहा है। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे Profile View में जाएं, ओके, Profile View स्टाइल में जाएं, यहाँ पे ग्राफ के ऑप्शन में जाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 1000 बाय 500 वर्टिकल, 5 मीटर वर्टिकल है और 1000 है हॉरिजॉन्टल और ये करंट स्केल जो इसका 200 बनता है। ठीक है, तो ये 1 मीटर डिवाइडेड बाय 10 हो जाएगा, सॉरी 2 मीटर बाय 10 हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो ये पॉइंट पॉइंट टू स्केल हमारा बन रहा है इसमें। ओके, तो ये स्केल हम इसको Profile क्रिएट करने के टाइम में हम यूज़ करेंगे। ओके, यहाँ से मैं अभी इस लाइन को सेलेक्ट करता हूँ और इसको कॉपी करता हूँ with base point. Base point यहाँ पे ये जो है इसका ओरिजिन है, यहाँ से मैं इसको बेस पॉइंट लेता हूँ और इसको मैं मूव करता हूँ अपने इस Profile View पे। यहाँ पे मैंने इसको मूव कर दिया, ठीक हो गया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये आ गया। इसका एलिवेशन अगर आपको मालूम है पहले से तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप इसको यहाँ पे मार्क भी कर सकते हैं और वैसे भी आप मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ स्टेशन एलिवेशन की ऑप्शन है, यहाँ पे मैं इसको एंड पॉइंट लेता हूँ। ओके, यहाँ पे मैंने इसको क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे पास ये जो है double five point zero six three आ गया और स्टेशन मेरे पास ज़ीरो आ गया है। ओके, अभी हम इसमें अपनी ऐप लोड करते हैं और देखते हैं कि वो कैसे वर्क करती है। तो यहाँ पे add in, okay, add in में ये T L P to P, okay, इसको मैं लेता हूँ यहाँ से यहाँ से सबसे पहले जो मेरे पास मैसेज आ रहा है कि आप पॉली लाइन को सेलेक्ट करें, तो ये जो हमने अभी लाइन ली है ये हमारी पॉली लाइन है, ठीक है। इसको मैंने सेलेक्ट किया। अभी यहाँ पे कमांड बार में मैसेज आ रहा है सेलेक्ट एन Alignment, तो हमारे पास ये Alignment है। यहाँ पे मैंने Alignment पे क्लिक किया। अभी स्टार्ट स्टेशन मुझे पूछा जा रहा है, तो स्टार्ट स्टेशन हमारा ज़ीरो ही है, ओके। और एलिवेशन तो ये double five point zero six three था, ओके। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे ये आ रहा है double five point six three. इसको मैं एंटर करता हूँ। अभी मुझसे स्केल फैक्टर पूछा जा रहा है और स्केल फैक्टर जो है हमारे टू मीटर का ये जो इंटरवल है वो टेन के बराबर है, तो ये पॉइंट टू आएगा, ओके। तो मैं इसको एंटर करता हूँ। जैसे मैंने इसको एंटर किया है तो इसने अपनी वर्किंग जो है वो स्टार्ट कर दी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि Profile हमारी क्रिएट हो गई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारी पॉली लाइन थी इसी के ऊपर हमारी Profile ड्रा हो गई है, ओके। लेबल मैंने इसके डिलीट कर दिए। अभी अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Profile के नाम से ये जो है ये Civil 3D की Profile बन गई है। यहाँ पे अभी हमने इसको देखना है कि ये बैंड में आता है कि नहीं आता, तो यहाँ पे मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ, Profile View प्रॉपर्टी, और यहाँ पे बैंड में फर्स्ट जो लेवल है डिज़ाइन लेवल है हमारा, जो अभी हमने Profile क्रिएट की है, तो यहाँ पे ये Profile जो है ओके, मैं इसको जस्ट अप्लाई करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि इसके जो एलिवेशन है वो हमारे पास शो हो जाएंगे, ये देख सकते हैं आप लोग। और सेकंड Profile में हमारे पास जो है वो माई Profile के नाम से है, OGL जो था, ओके। ये लेबल भी अभी यहाँ शो होने चाहिए, वो ऑलरेडी हमारी एग्जिस्टिंग लाइन है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसके लेबल भी आ गए हैं। और यहाँ पे ये जो स्टेशन है वो हमारे Profile से आने चाहिए, तो मैं इनको सिलेक्ट करके अप्लाई करके ओके करता हूँ। स्टेशन भी हमारे यहाँ पे प्लेस हो जाएंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्टेशन भी आ गए हैं यहाँ पे। अभी हम इसकी Profile रिपोर्ट चेक कर लेते हैं कि इसकी Profile रिपोर्ट आती है कि नहीं आती। तो यहाँ पे Profile रिपोर्ट के लिए आपने यहाँ पे टूल बॉक्स और यहाँ पे इंक्रीमेंटल स्टेशनिंग रिपोर्ट एग्जीक्यूट, और यहाँ पे ये जो अभी हमारा Profile क्रिएट हुआ है, मैं इसको 10 10 मीटर पे इसको क्रिएट करके देखता हूँ कि इसकी Profile जो है वो आती है कि नहीं आती। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी जो Profile रिपोर्ट है वो यहाँ पे 10 20 25 ओके PVI पॉइंट जो है वो यहाँ पे आ जाएंगे। आप इसको एक्सेल में ले जाके इसको सॉर्ट कर सकते हैं। इस पे ऑलरेडी वीडियो है, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप उसको देख के इसको अपने हिसाब से सॉर्टिंग कर सकते हैं। और इसकी लेबलिंग वगैरह जो है वो आप कैसे कर सकते हैं उसका भी मैं लिंक दे दूंगा वीडियो में।
डिस्क्रिप्शन में। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये ऐप जो है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डाउनलोड लिंक, आप वहां से इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं और अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और एप्लीकेशन की वर्किंग जो है वो कैसी है। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।